दोस्तों, ये दुनिया बहुत ही रहस्यमयी है और इस दुनिया में ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो हमें दिखाई तो नहीं देती, लेकिन वो होती जरूर है। और ऐसी ही एक चीज है जिसका नाम है मारा। इसका अपना कोई नहीं होता, अर्थात इसका अपना कोई शरीर नहीं होता। इस दुनिया में रहने के लिए उसे दूसरे के शरीर की आवश्यकता पड़ती है। मैं जानता हूं कि यहां पर आप कुछ और ही समझ रहे होंगे, लेकिन जैसा आप समझ रहे हैं ये वो नहीं है। मारा का अपना कोई शरीर नहीं, इसलिए वह मनुष्य के शरीर में रहता है। मनुष्य के शरीर में उसकी एक खास जगह है, एक खास स्थान है, और वह है हमारा मन। आपने सुना होगा, मन में शैतान रहता है। हम कहते हैं ना कि मन, मारा और शैतान एक ही है। और इनका जो घर है, अर्थात जहां पर ये रहते हैं, वो है हमारा मन। जब हमारे मन में तरह तरह के बुरे विचार उत्पन्न होने लगते हैं, तब हमारा मन मारा बन जाता है, अर्थात शैतान का रूप ले लेता है। हमारे मन में अपना कुछ नहीं होता, उसके अंदर तो हम कुछ न कुछ भरते रहते हैं। जिस प्रकार हम में से अधिकांश लोग अपने मन में नकारात्मक ऊर्जा, नकारात्मक भाव रखते हैं, जिस कारण उनका पूरा जीवन नकारात्मक ही बन जाता है। वहीं पर यदि आप अपने मन में सकारात्मक भावनाएं, सकारात्मक विचार रखते हैं, तो आपका जीवन खुशहाल और सकारात्मक होता है। हम अपने मन को अच्छे कर्मों के द्वारा कुंडलियों को इकट्ठा कर सकते हैं और ऐसे मन में मारा अर्थात शैतान का रहना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि आपने तो ये सुना ही होगा, जहां अंधेरा होता है वहां रोशनी नहीं होती, और जहां रोशनी होती है वहां अंधेरा नहीं होता। ठीक इसी प्रकार इस पूरी दुनिया में केवल एक ही मारा है, अर्थात एक ही शैतान है। जिस प्रकार इस पूरी सृष्टि को चलाने वाला अर्थात वह परम शक्ति एक ही है जो इस पूरी सृष्टि को चला रहा है, ठीक उसी प्रकार मारा भी एक ही है। पर अब आपके मन में यह प्रश्न उठ रहा होगा, इस पृथ्वी पर तो करोड़ों जीव हैं, करोड़ों मनुष्य हैं, तो क्या उन सभी के मन में एक ही मारा रहता है, अर्थात एक ही शैतान रहता है? तो इसका जवाब है हाँ, मारा एक ही है, एक ही शैतान है जो इस दुनिया में रहने वाले हर किसी के मन में वास करता है। जैसे वह परम शक्ति सब में वास करती है, ठीक उसी प्रकार मारा भी सभी के मन में वास करता है।
एक मनुष्य तीन जगह पर सबसे ज्यादा कमजोर होता है: काम वासना के समय, क्रोध के समय और लालच के समय। जब व्यक्ति अत्यधिक कमजोर होता है तब मारा उसे अपने घेरे में ले लेता है और फिर ऐसे व्यक्ति के मन में तरह तरह के बुरे ख्याल, नकारात्मक विचार उत्पन्न होने लगते हैं और वह व्यक्ति न चाहते हुए भी अपना बुरा करना शुरू कर देता है। वहीं पर एक मनुष्य तीन जगह पर सबसे ज्यादा मजबूत भी होता है: संकल्प, ध्यान और एकांत के समय। ऐसे वक्त में उस व्यक्ति के चारों ओर एक सकारात्मक ऊर्जा होती है, अर्थात वह परम शक्ति उसके भीतर विचरण करने लगती है। वह परम शक्ति उस मन के भीतर उतरने लगती है और जब वह उस मन के भीतर उतरती है तो मारा अर्थात वो शैतान मन छोड़कर भाग जाता है। किंतु वह हार नहीं मानता, वह अंतिम सांस तक युद्ध करता ही रहता है। जब वह मन छोड़कर जाता है तो उस दौरान वह मन में कहीं ना कहीं एक ऐसा बीज छोड़कर जाता है ताकि कभी अगर वह व्यक्ति फिर अपने मार्ग से डगमगा जाए तब उसे एक बार फिर से वह नकारात्मक ऊर्जाएं घेर लें और मारा एक बार फिर से उस व्यक्ति के मन में प्रवेश कर सके। ध्यान करने वाला व्यक्ति भी अपने पथ से भ्रष्ट हो सकता है जब तक कि उसके भीतर स्वयं परम शक्ति जागृत ना हो जाए। मैं जानता हूं कि अब तक हमने जो कुछ भी बातें की हैं, हो सकता है कि वो आपको पूरी तरह समझ में ना आई हो, इसलिए चलिए इसे महात्मा बुद्ध के जीवन से समझने की कोशिश करते हैं। महात्मा बुद्ध के पुत्र का नाम राहुल था। राहुल के जन्म के समय ही सिद्धार्थ अपना महल छोड़कर ज्ञान प्राप्त करने के लिए जंगल की ओर चल पड़े। उन घने जंगलों में वो यहां से वहां भटक रहे थे और इसी दौरान उनके मन में भी तरह तरह के प्रश्न उठ रहे थे और वह उन प्रश्नों के उत्तर जानने के लिए हर मुमकिन प्रयास कर रहे थे। जिसने उन्हें जो भी बताया उन्होंने वह हर मुमकिन प्रयास किया ताकि उन्हें ऐसा ना लगे कि कहीं पर उन्होंने कोई कमी छोड़ दी है। उन्होंने तरह तरह का ध्यान किया, बहुत सारे पड़ाव को पार किया, लेकिन अलग अलग साधनाएं करने के बाद भी उन्हें उनके प्रश्नों का उत्तर नहीं मिल पा रहा था, जिनकी तलाश में वह अपना महल छोड़कर इस घने जंगल में आए थे। सिद्धार्थ ये जानना चाहते थे कि आखिर दुख क्यों है, पीड़ा क्यों है, हमारा अस्तित्व क्यों है। जिस प्रकार सिद्धार्थ के मन में ये सभी प्रश्न उठ रहे थे, ये सभी प्रश्न आपके भीतर भी उठते हैं, लेकिन हमारी मन की गहराइयों में बसा हुआ वह शैतान अर्थात मारा उन सभी विचारों को, उन सभी सवालों को मन की गहराइयों में दबा देता है।
परंतु सिद्धार्थ के साथ कुछ अलग ही समस्या थी। उनके विचार और उनकी संकल्प शक्ति एकजुट थी, जिस कारण मारा उन पर हावी न हो सका। फिर भी वह उन्हें यहां वहां भटका रहा था। वह चाहता था कि सिद्धार्थ हार मान ले, लेकिन सिद्धार्थ ने हार नहीं मानी। वह उन पर अपने अस्त्रों का प्रयोग नहीं कर सका, जिनका प्रयोग वह हम पर बड़ी आसानी से कर लेता है, अर्थात काम वासना, लालच और क्रोध। क्योंकि सिद्धार्थ बड़े ही दयालु और विनम्र थे, जिस कारण उनके भीतर ये सारी भावनाएं नहीं थी। और आखिरकार अपने छह वर्षों के गहन यात्रा के बाद सिद्धार्थ ने अपनी मंजिल को पा ही लिया और वह सिद्धार्थ से बुद्ध बन गए। परंतु आपको यहां पर एक बात पर और गौर करना चाहिए, और वह यह है कि जब सिद्धार्थ बुद्ध बने तो उनके भीतर सिद्धार्थ कहीं नहीं था। स्वयं वो परम शक्ति उनके भीतर जागृत हो चुकी थी और उनके शरीर की मध्य से विचार कर रही थी, और ऐसी अवस्था में मारा उनके भीतर प्रवेश नहीं कर सकता था, क्योंकि अब सिद्धार्थ बुद्ध बन चुके थे। जैसे जो आप बचपन में थे वो आज आप नहीं हैं। इसी प्रकार से समय बदलता रहता है और ये चक्र यूं ही चलता रहता है। और फिर सिद्धार्थ से बुद्ध प्रकट हुए, परंतु इससे पहले कि सिद्धार्थ बुद्ध बनते, उन्हें मारा को अपने मन से बाहर निकालना ही था, जो उनके मन के भीतर की गहराई में बैठा हुआ था। और जब मारा अर्थात ये शैतान हमारे मन से बाहर निकलता है तो वह अपनी पूरी शक्ति लगा देता है ताकि वह आपको रोक सके और वह आप में एक बार फिर से प्रवेश कर सके। ठीक ऐसा ही महात्मा बुद्ध के साथ भी हुआ था। उसने सिद्धार्थ के साथ भी ऐसा करने की कोशिश की थी, परंतु उस समय सिद्धार्थ एक ऐसी अवस्था में थे जिसमें वह प्रतिक्रिया नहीं देते थे, और कोई भी व्यक्ति तभी लड़ सकता है जब दोनों प्रतिक्रिया दे रहे हों। अर्थात एक हाथ से ताली नहीं बजती, दोनों हाथों को एक साथ जुड़ना ही पड़ता है, तभी ताली बज पाती है। ठीक उसी प्रकार यदि एक व्यक्ति प्रतिक्रिया देना बंद कर दे तो वह लड़ाई वहीं पर समाप्त हो जाती है, और एक अकेला व्यक्ति खुद से कब तक लड़ सकता है। इसी प्रकार मारा ने अपना हर हथियार महात्मा बुद्ध पर चलाया, परंतु महात्मा बुद्ध केवल शांत होकर ये सब देखते रहे।
ना उन्होंने ये कहा कि ये सब क्या हो रहा है, और ना ही उन्होंने उस विचारों के प्रति कोई जिज्ञासा दिखाई, और ना ही उन्होंने अपने आप को जबरदस्ती रोकने का प्रयास किया। आपने देखा होगा कि जब भी हम अपने आप को किसी चीज के लिए जबरदस्ती रोकने का प्रयास करते हैं, तब हमारा मन उस चीज को पाने के लिए और भी प्रबल हो जाता है। हमारे मन में उस चीज को पाने की इच्छा और भी तीव्र हो जाती है, और जब हम उस चीज को पा नहीं पाते तो हमारा क्रोध बढ़ने लगता है। और मारा अर्थात वह शैतान बस इसी इंतजार में तो होता है, और इस दौरान वह अपने सभी हथियार इस्तेमाल करने लगता है। और उसने महात्मा बुद्ध के साथ भी ऐसा ही किया कि कहीं पर सिद्धार्थ अपनी चुप्पी जरूर तोड़ेंगे, कहीं पर तो वह किसी विचार पे कोई ना कोई प्रतिक्रिया अवश्य देंगे, किसी न किसी विचार के प्रति उनके मन में तरंग जरूर उठेगी। परंतु सिद्धार्थ के भीतर एक भी तरंग न उठी। बड़े से बड़ा परिणाम दिखाने के बाद भी सिद्धार्थ सब कुछ छोड़ छाड़ कर चुपचाप बैठे थे। और तब उस मारा ने आखिरी युद्ध में सिद्धार्थ को बहकाने की कोशिश की और यह दिखाया कि जो तुम पाना चाहते हो वह तुम्हें मिल चुका है। अब तुम परम शक्तिशाली हो, तुम ज्ञानी हो, तुम्हें सत्य की प्राप्ति हो चुकी है। तुम जिन भी प्रश्नों का उत्तर जानना चाहते थे वह तुम्हें मिल चुके हैं। बस अब यहीं पर रुक जाओ, मैं वही हूं जिसे तुम खोज रहे हो। परंतु सिद्धार्थ पर जैसे उन बातों का कोई असर ही नहीं हो रहा था। वह चुपचाप उन सभी विचारों को देखते जा रहे थे। उनके मन में विचारों की एक तरंग तक न उठी और आखिरकार अंत में मारा को हार माननी ही पड़ी। उसे सिद्धार्थ का वह मन छोड़कर जाना ही पड़ा। और जैसे ही मन पूर्णतः खाली हुआ, सिद्धार्थ भी विदा हो गए और बुद्ध प्रकट हुए। परम शक्ति को शरीर प्राप्त हुआ और ज्ञान प्राप्त करने के कुछ वर्षों बाद जब महात्मा बुद्ध वापस अपने महल पहुंचे तो उनकी पत्नी अर्थात यशोधरा ने उनके पुत्र राहुल को आगे करते हुए कहा, जाओ पुत्र, अपने पिता से अपना हक और अधिकार मांग लो। अपनी मां की आज्ञा पाकर राहुल महात्मा बुद्ध की तरफ आगे बढ़ा। तभी महात्मा बुद्ध ने अपना भिक्षा पात्र राहुल के हाथों में रख दिया। यह देखकर यशोधरा बहुत विचलित हो गई और उन्होंने महात्मा बुद्ध से कहा, क्या आप इसे भी ले जाना चाहते हैं? यदि आपने ऐसा किया तो मैं तो बिल्कुल अकेली हो जाऊंगी, मेरे साथ कोई ना होगा।
इस पर महात्मा बुद्ध जवाब देते हुए कहते हैं, मैंने अपने पुत्र को केवल अपना उत्तराधिकार दिया है। जो मैंने आज तक पाया है मैं उसे वही सब तो दे रहा हूं, तो अपने परिवार को मैं कैसे खाली रहने दे सकता हूं? इतना कहकर महात्मा बुद्ध राहुल को अपने साथ ले गए। बिहार में रात के समय राहुल सो रहे थे। तभी महात्मा बुद्ध ने देखा कि मारा राहुल को विचलित करने का प्रयास कर रहा है। राहुल को घर के सपने आ रहे थे। इस पर महात्मा बुद्ध ने मारा से कहा, सुनो मारा, वह मेरा पुत्र है, उसमें बहुत समझ और धैर्य है। वह अपनी मर्जी से मेरे साथ आया है, तुम उसे भ्रमित नहीं कर सकते। इस पर मारा ने कहा, तुम्हारे भीतर मैं ना सही बुद्ध, परंतु मैं तुम्हारे पुत्र के भीतर अवश्य ही रहूंगा। मैं यहां से कहीं नहीं जाने वाला। अब आप ये सोच रहे होंगे कि भला मन के शैतान से महात्मा बुद्ध किस प्रकार बात कर सकते हैं, तो इसका जवाब आपको पहले ही मिल चुका होगा। आपने ऐसी कई कहानियों में सुना होगा कि महात्मा बुद्ध दूसरों की मन की बात जान लिया करते थे। भले ही मारा कोई शरीर ना हो, पर वह इंसान के मन के भीतर की छुपी हुई हर छोटी बड़ी बातें जानता है। और जब आप पूरी तरह से सोए रहते हैं, सोने का अर्थ है कि आप बेहोशी में होते हैं, अर्थात आपका आपके शरीर पर जब कोई नियंत्रण नहीं रहता, तब मारा ही आपके भीतर आपके रूप में इस दुनिया में कार्य करता रहता है। आपने ऐसे कई बुरे लोगों को देखा होगा जिन्हें देखकर आपके मन में तरह तरह के विचार उठने लगते हैं कि कोई इतना बुरा कैसे हो सकता है, कोई ऐसा भी कर सकता है। तो क्या ये वही शैतान है? हाँ, ये वही शैतान है। और अगर आप अपने भीतर बैठे हुए उस मारा से परिचित होना चाहते हैं तो यह बहुत आसान है। बस आपको अपने क्रोध पर ध्यान देना है। क्रोध के रूप में मारा बहुत तेजी से आपके चेहरे पर प्रकट होता है और देखते ही देखते वह आपके मस्तिष्क को पूरी तरह से अपने नियंत्रण में ले लेता है। उस वक्त जब आप अपने आप को देखेंगे तो वह आपको अवश्य ही नजर आएगा। तब आप ये जान पाएंगे कि आप अपने आप पर नियंत्रण नहीं कर पा रहे और कोई और ही है जो आपके शरीर पर नियंत्रण साधे हुए है। आगे मारा ने महात्मा बुद्ध से कहा, ये तो तुम्हें सुबह ही पता चल जाएगा कि तुम्हारा पुत्र तुम्हारे जैसा बिल्कुल नहीं है।
रात भर राहुल बेचैन रहा। अपनी माँ, दादा और अपने सभी मित्रों को बहुत याद कर रहा था। अपने महल की सारी सुख सुविधाएं उसकी आंखों के सामने घूम रही थी। तभी राहुल के मन में अनेक विचार उठने लगे। वह यह सोचने लगा कि वह यहां पर क्या कर रहा है, वह कहां जा रहा है। इससे अच्छा तो उसका महल था जहां पर सारी सुख सुविधाएं हैं, सारे ऐशो आराम हैं। और तभी वह अचानक उठा और उसने अपने पिता का दिया हुआ वह भिक्षापात्र हाथ में लिया और जोर से कहा, भिक्षाम देहि। ये कहते ही राहुल का मन शांत हो गया। इसके बाद वह अपने पिता अर्थात महात्मा बुद्ध के समक्ष गया और वहां जाकर वह उनसे कहता है, मेरी दीक्षा मुझे कब मिलेगी? जिससे यह पता चल चुका था कि मारा उस पर अपना असर न दिखा सका। ठीक इसी प्रकार जब हम भी अपने जीवन में जब कोई गलत कार्य कर रहे होते हैं तो इंसान के भीतर थोड़ी सी भी जागरूकता, अर्थात एक अच्छा इंसान ये महसूस करता है कि वह कुछ न कुछ गलत कर रहा है, उसे ऐसा नहीं करना चाहिए, ये गलत कार्य है। और अगर वह अपने मन की इस बात को सुनकर रुक जाता है तो उसके भीतर सकारात्मक ऊर्जा बढ़ने लगती है, उसके भीतर सकारात्मक तरंगें फैलने लगती हैं। किंतु वहीं पर यदि कोई व्यक्ति मारा के वश में आकर कोई गलत कार्य करता है तो शुरू शुरू में उसे बहुत अच्छा लगता है, उसे लगता है कि उसने कोई बहुत अच्छा कार्य किया है, कोई बहुत बड़ा कार्य किया है, और उसे तुरंत ही उस बात की खुशी भी महसूस होने लगती है। और यही कार्य मारा का है, क्योंकि वह आपको तुरंत ही परिणाम देता है, जिसे देखकर आप बहुत प्रसन्न हो जाते हैं। आपको लगता है कि बस अब इससे अच्छा और कुछ नहीं हो सकता, जिस कारण आप अच्छा महसूस करने लग जाते हैं। परंतु आप ये भूल जाते हैं कि आप मारा के इस आवेश में आकर एक ऐसे दलदल में फंसते जा रहे हैं जहां से निकलना आपके लिए फिर बहुत मुश्किल हो जाएगा। आप ये भूल रहे हैं कि मारा के आवेश में आकर आप बुरे कार्य कर रहे हैं और बुरे कार्यों का परिणाम हमेशा बुरा ही होता है। और यही कारण है कि हमें बुरे कार्य करने में बहुत मजा आता है, फिर चाहे वो कार्य कैसा भी क्यों ना हो। क्या आपने कभी एक पल के लिए यह सोचा है कि जब भी आप कोई बुरा कार्य करने के लिए जाते हैं तो आपका मन इतना लालायित क्यों रहता है? क्योंकि आपके मन के भीतर बैठा हुआ वह शैतान अर्थात मारा, वह बुरे कार्यों के लिए ही जाना जाता है और उसे बुरे कार्य करने में ही मजा आता है। और जब वह आप पर हावी हो जाता है तब आप अपने आप पर नियंत्रण नहीं रख पाते और आप ना चाहकर भी ऐसे गलत कार्य कर बैठते हैं जो आप करना नहीं चाहते, जिसे करने के बाद आपको पछतावा भी महसूस होता है। लेकिन जब एक बार आपने वह कार्य कर दिया तो आप उसे सुधार नहीं सकते।
इससे बेहतर है कि आप पहले से ही अपने भीतर सुधार लाएं, अपने मन पर काबू करें, मारा को अर्थात उस शैतान को अपने ऊपर हावी ना होने दें। और ऐसा आप ध्यान के अभ्यास से कर सकते हैं। इसके लिए आपको निरंतर ध्यान करते रहना होगा। यह हो सकता है कि शुरुआत में आपको इसके कोई परिणाम ना देखने को मिले, लेकिन आप यदि निरंतर ध्यान का अभ्यास करते हैं तो अवश्य ही आप धीरे धीरे अपने मन में वह निर्मलता व सुंदरता देख पाएंगे और धीरे धीरे आप काम वासना, लालच और क्रोध जैसी भावनाओं पर नियंत्रण रखना भी सीख जाएंगे। तो अब आपसे मेरा एक प्रश्न है, आप अपना नियंत्रण अपने हाथों में रखना चाहते हैं या फिर मन में बैठे हुए उस शैतान के हाथों में? ये पूरी तरह से आप पर निर्भर करता है। और इतना कुछ जानने के बाद यदि आप अब भी अपने जीवन पर अपना नियंत्रण नहीं साधना चाहते, अर्थात जागरूक होकर जीवन नहीं जीना चाहते, तो आप जैसे चाहें वैसे अपना जीवन जी सकते हैं, आपको कोई नहीं रोकने वाला। किंतु यदि आप चाहते हैं कि आप अपने जीवन में वो सब हासिल कर सकें जो आप चाहते हैं, जिसके लिए आपने कामना की है, जिसकी आपके मन में इच्छा है, तो आपको अपने मन पर नियंत्रण साधना ही होगा, क्योंकि इसके बिना आप किसी भी लक्ष्य को हासिल नहीं कर सकते। वैसे उम्मीद है कि आपको आज की ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कीजिएगा। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और घंटी बटन को जरूर दबा दीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।